नमस्कार दोस्तों, Crescent education classes में आप सभी का स्वागत है। Very good evening to all of you. दोस्तों, कल हमने आपको वादा किया था कि आज हम आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम आपको UKPSC का एक पेपर सॉल्व करवाएंगे। दोस्तों, पेपर है अपर निजी सचिव का, यानी कि एपीएस, एडिशनल पर्सनल सेक्रेटरी का। UKPSC ने हाल में ही इसका पेपर आयोजित करवाया था और दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है पेपर आगामी सभी एग्जाम के लिए, चाहे वो पीसीएस का हो, पुलिस, patwari, ro_aro, इससे रिलेटेड दोस्तों प्रश्न आने की संभावना रहेगी सभी एग्जाम में। तो रोज शाम को दोस्तों आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, इसी तरह के क्विज हम आपको करवाते हैं। वैसे हम आपको रोज 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यू उत्तराखंड के प्रोवाइड करवाते हैं जिनके आने की संभावना रहती है। तो आज देख लो किस तरह का पेपर ये आया है, सभी के सभी लोग पार्टिसिपेट करें। एक बार जितने भी लोग हमारे संग जुड़ गए हैं वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के बीच में सेशन को शेयर कर दें, क्योंकि आज का सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज आ रहा है पार्ट 23, इससे पहले तक हम 22 पार्ट अपलोड कर चुके हैं। तो जितने भी लोग आ चुके हैं एक बार अपनी उपस्थिति यहाँ पर दर्ज करा दें और जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, फिर धीरे-धीरे लोग हमारे संग जुड़ जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज हम सॉल्व करेंगे एपीएस का पेपर और देख लीजिए इसमें कुल मिला के 100 प्रश्न रहेंगे। सभी प्रश्न दोस्तों जीके जीएस के प्रश्न रहेंगे, ठीक है। तो आज दोस्तों इसको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, आप सभी लोग इसमें पार्टिसिपेट करें, देखें आपके कितने मार्क्स आते हैं। तो पहला प्रश्न देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बाहरी अंतरिक्ष के शांतिपूर्ण उपयोग पर भारत और किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, श्रीलंका, भूटान, वियतनाम या फिर थाईलैंड। जल्दी से इसका आंसर देंगे। सभी लोग यहां पर दोस्तों पार्टिसिपेट करें। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है, मैं आज, आज देखिए दोस्तों 100 प्रश्न करने हैं, जल्दी जल्दी मैं आपको आंसर ही बताऊंगा, आप लोग भी जल्दी जल्दी पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है उसने बाहरी अंतरिक्ष में शांतिपूर्ण उपयोग के लिए भूटान के संग एमओयू यानी कि समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं, इसको मंजूरी दी है, ठीक है। नरेंद्र मोदी इसके अध्यक्ष थे, केंद्रीय मंत्रिमंडल उनकी अध्यक्षता में 30 दिसंबर में आपको डेट बता देता हूं क्योंकि हो सकता है ये पूछ लिया जाए। 30 दिसंबर 2020 को इस एमओयू में हस्ताक्षर हुए थे, ठीक है। चलिए तो बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया, ठीक है। अगला देखते हैं, हाल ही में खबरों में रहा प्रदान पोर्टल निम्न में से किस संगठन से जुड़ा है? Pradan portal P R A D A N, Pradan portal किससे जुड़ा हुआ है? डीआरडीओ, इसरो, UPSC या फिर यूजीसी? जल्दी से बताएंगे प्रदान पोर्टल, प्रदान पोर्टल किससे जुड़ा हुआ है? 3 सेकंड का समय रहेगा, आज 3 सेकंड भी नहीं देंगे, आज तो 2 सेकंड देंगे आपको, कम ही देंगे समय, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है बी वाला। देखिए इसरो से दोस्तों ये जुड़ा हुआ है, ठीक है। प्रदान पोर्टल किससे रिलेटेड है दोस्तों? इसरो से रिलेटेड है, ठीक है। प्रदान पोर्टल में दोस्तों आपको सारी जानकारी मिलेगी, ठीक। तो ये किससे जुड़ा हुआ है? इसरो से जुड़ा हुआ है, ठीक है। जैसे कि इसमें चंद्रयान वंदयान से रिलेटेड जितना भी आपकी डेटा की जो जानकारी होगी प्रदान पोर्टल पे दी जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बेंगलुरु में बिजली वितरण में सुधार के लिए 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर प्रदान करने के लिए निम्न में से कौन सा संगठन है? देखिए, बेंगलुरु में जो बिजली का डिस्ट्रीब्यूशन है उसके सुधार के लिए 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर प्रदान किस संस्था के द्वारा किए गए हैं? ए आई आई बी के द्वारा या विश्व बैंक, एडीबी या फिर आईएमएफ, ठीक है। विश्व बैंक, एडीबी, आईएमएफ आप जानते होंगे संगठन है जो कि ऋण प्रदान करते हैं देशों को, ठीक है, बहुत ही सस्ते दरों पर, ठीक है, सस्ते ब्याज पर, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या है? सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। देखिए एडीबी है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, ठीक। इसने दोस्तों क्या किया है कि जो हमारे बेंगलुरु का जो बिजली वितरण है उसके आधुनिकीकरण और एक तरह से उसके अपग्रेडेशन के लिए, ठीक, 100 मिलियन डॉलर प्रदान करने का मतलब प्रदान की है, ठीक है। वैसे देखा जाए तो 190 डॉलर है, ठीक, तो 190 डॉलर कुल है, लेकिन दो पार्ट में की है, 100 डॉलर में, 100 मिलियन डॉलर में और फिर 90 मिलियन डॉलर में, ठीक है। तो सीधी बात है कि बीईएसकॉम को सुधार करना है, ठीक है, बेस्कॉम यानी कि जो Bangalore electricity supply company limited है, इसको दोस्तों क्या करना है, इसमें सुधार करना है, ठीक है। जनरली क्या होती है, जो डिस्कॉम कंपनियां होती है ना, वही आपकी क्या होती है, जो ये कंपनियां होती है ये बिजली वितरण के लिए उत्तरदायी कंपनियां होती है, ठीक है, डिस्कॉम। तो ऐसी बेंगलुरु की कौन सी है, बेस्कॉम है, ठीक है, तो उसमें सुधार करना है, सीधी सी इसका मतलब है, ठीक। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अगला बढ़ते हैं। देखिए, स्वर्गीय जनरल विपिन रावत को पहला सीडीएस निम्नलिखित में से किस तिथि को नियुक्त किया गया, ठीक है, यहाँ पर डेस्कॉम होगा, ठीक है, डीएस। चलिए अगला देखिए, स्वर्गीय जनरल विपिन रावत को पहला सीडीएस निम्नलिखित में से किस तिथि को नियुक्त किया गया था? एक अच्छा प्रश्न है, ठीक। अभी आपको पता होगा हाल में ही सीडीएस विपिन रावत की डेथ हो गई थी प्लेन क्रैश में, ठीक है। तो कब इनको सीडीएस, भारत का पहला सीडीएस थे ये, कब इनको नियुक्ति किया गया? जल्दी से देंगे इसका आंसर, तीन सेकंड का वक्त रहेगा। इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर है 31 दिसंबर 2019। ए वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। कई जगह पे हो सकता है कि 1 जनवरी 2020 दिया हो, ठीक है, नियुक्त किया गया। वैसे देखा जाए तो उन्होंने अपना पद 1 जनवरी 2020 को ग्रहण किया गया, लेकिन यहाँ पर बात है कि नियुक्त कब किया गया, तो 1 जनवरी 2020 एक दिन का ही फासला है, ठीक। तो 31 1 जनवरी आप मान सकते हैं 2019 2020 को, ठीक है। तो बिपिन रावत के बारे में आप जानते हैं दोस्तों कहाँ से बिलोंग करते हैं, उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल से ही दोस्तों ये बिलोंग करते हैं, ठीक है। इनकी तमिलनाडु में कन्नूर में मृत्यु हो गई थी, ठीक है। वहां पर जो सेना का हेलीकॉप्टर था वो क्रैश हो गया था, ठीक। तो 8 दिसंबर 2021, आ, हाँ 8 दिसंबर 2021 को इनकी दोस्तों क्या हो गई थी, प्लेन क्रैश में मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो यहां पर आपको एक क्लियर हो गया होगा 8 दिसंबर 2021, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, यहां पर मैं एक काम करता हूं, इसको मिटा देता हूं, आप तब तक अगला प्रश्न देखिए।
मंत्रिमंडल ने सौर ऊर्जा क्षेत्र में भारत और निम्न में से किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी? देखिए, सौर ऊर्जा के क्षेत्र में, सौर ऊर्जा के क्षेत्र में भारत और कौन सा देश है जिसके बीच में समझौता हुआ है? फ्रांस, उज्बेकिस्तान, श्रीलंका या फिर नेपाल। तो कौन है इसका right answer? France, Uzbekistan, Sri Lanka या फिर नेपाल। तो इसका राइट आंसर है बी वाला, उज्बेकिस्तान। ठीक, सौर ऊर्जा के क्षेत्र में भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में समझौता हुआ था दोस्तों, ये हुआ था 20 जनवरी 2021 को। ठीक है, ये आप कहीं पर लिख लेना इन सारे फैक्ट्स को। ठीक है, तो 20 जनवरी 2021 को भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में समझौता हुआ था सौर ऊर्जा के क्षेत्र में। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न देखिए। केंद्रीय विदेश मंत्रालय ने ब्रांड इंडिया को उजागर करने के लिए निम्न में से किस श्रेणी की वेबसाइट लॉन्च की है? ये थोड़ा सा एक अच्छा प्रश्न है, थोड़ा टफ लेवल का भी प्रश्न है। ठीक है, तो ब्रांड इंडिया को उजागर करने के लिए, मतलब समझ रहे हैं ना, ब्रांड इंडिया मतलब कि जो इंडिया में जो चीजें बनती हैं उनके ब्रांड को क्या करना है, हाईलाइट करना है। ठीक है, तो उसके लिए किस टाइप की वेबसाइट लॉन्च की थी केंद्रीय विदेश मंत्रालय ने? ठीक है, तो इकोनॉमिकल डिप्लोमेसी वेबसाइट थी, काउंटर टेररिज्म वेबसाइट थी, साइबर डिप्लोमेसी वेबसाइट थी, या फिर कल्चरल ग्रोथ वेबसाइट थी। ठीक है, थोड़ा सा आप अंदाजा भी लगा सकते हैं ब्रांड इंडिया किससे रिलेटेड होगा, इकोनॉमिक्स से होगा। ठीक है, तो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी वेबसाइट, ठीक है, तो ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, तो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी वेबसाइट की थी केंद्रीय विदेश मंत्रालय ने लॉन्च की, मतलब कि इस टाइप की श्रेणी की वेबसाइट लॉन्च की है। ठीक है, जिससे कि जो इंडिया ब्रांड है उनको क्या उनको क्या किया जा सके, हाईलाइट किया जा सके, उनको एक तरह से एक नई पहचान दिलाई जा सके। ठीक है, तो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी वेबसाइट। ठीक है, डिप्लोमेसी का मतलब क्या होता है, कूटनीति, समझ में आ रहा है ना, तो एक आर्थिक कूटनीति वेबसाइट टाइप की। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न देखिए। अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान साहित्य उत्सव विज्ञानिका का आयोजन निम्न में से किस भारतीय व्यक्तित्व की जयंती पर किया गया था? ठीक, अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान साहित्य विज्ञानिका, ठीक, इसका आयोजन किया जाता है, तो ये किस भारतीय व्यक्तित्व की जयंती पर किया गया? Doctor C V Raman, Srinivasa Ramanujan, Jagdish Chandra Bose या फिर विक्रम साराभाई। जल्दी से इसका आंसर देंगे, तीन सेकंड का वक्त रहेगा। ठीक है, आज हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है क्योंकि बहुत सारे प्रश्नों को दोस्तों आज हमने डिस्कस करना है। तो इसका आंसर मैं बता दूं, सभी लोग ट्राई करें, बी वाला ऑप्शन दोस्तों करेक्ट है, श्रीनिवास रामानुजम एक ग्रेट मैथमेटिशियन है। तो दोस्तों इन्हीं की जयंती पर विज्ञानिका का आयोजन किया गया था। ठीक है, चले आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से किस शहर के हवाई अड्डे का नाम बदलकर मर्यादा पुरुषोत्तम राम हवाई अड्डा रखा जाएगा? बड़ा अच्छा प्रश्न है और बहुत इजी भी है, आप बता भी सकते हैं। ठीक है, वाराणसी, हरिद्वार, अयोध्या या फिर लखनऊ। तो भाई कौन सा शहर के हवाई अड्डे का नाम बदलकर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा रखा जाएगा? ठीक है, तो क्या इसका राइट आंसर हो सकता है? ऑफकोर्स दोस्तों क्या होगा, अयोध्या। ठीक है, अयोध्या।
यूपी गवर्नमेंट इस तरह का प्रस्ताव ला रही है कि वहां के जो हवाई अड्डा है अयोध्या का, वहां पर उसका नाम बदल के मर्यादा पुरुषोत्तम राम श्री राम हवाई अड्डा रख दिया जाए। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, भारत में हाल में ही निर्दिष्ट कुशल श्रमिक में साझेदारी के संबंध में निम्न में से किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ठीक है, भारत में निर्दिष्ट कुशल श्रमिक यानी कि क्या बोलेंगे, स्पेसिफाइड स्किल्ड वर्कर, ठीक है ना, स्पेसिफाइड स्किल्ड वर्कर में साझेदारी के साथ किस किसके संग इन्होंने ज्ञापन में हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, सिंगापुर, यूएई, जापान या फिर सऊदी अरब। आप देख रहे होंगे कि ज्यादातर जो भारत और अन्य देशों के बीच में एमओयू या कोई भी समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए जाते हैं उससे कुछ रिलेटेड क्वेश्चन ज्यादातर आ रहे हैं। तो आपको करना क्या है कि अभी हाल में ही जितने भी भारत ने समझौते किए हैं या ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं उन सबको अपने करंट में पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है जापान, सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, तो निर्दिष्ट कुशल श्रमिक यानी कि स्पेसिफाइड स्किल्ड वर्कर में साझेदारी में जापान के संग भारत ने समझौता किया है। ठीक है, समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। अब देखिए, हाल में ही खबरों में रही वासुकी नामक ट्रेन निम्नलिखित में से किस रेलवे जोन से जुड़ी है? बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। वासुकी नामक ट्रेन, देखिए वासुकी नामक ट्रेन है भारत की सबसे लंबी ट्रेन है। ठीक है, भारत में सबसे लंबी ट्रेन का रिकॉर्ड अब किसका हो गया है? वासुकी का हो गया। ठीक है, ये साढ़े तीन किलोमीटर लंबी ट्रेन है। ठीक, साढ़े तीन किलोमीटर दोस्तों लंबी है, पांच इसमें इंजन है, दो सौ पिचानवे इसमें डब्बे लगे हुए हैं। ठीक, तो ये किस रेलवे जोन से जुड़ी हुई है? अब सभी को पता है कि वासुकी जो ट्रेन है वो सबसे लंबी ट्रेन है, लेकिन ये किस रेलवे जोन से जुड़ी है ये पूछा गया। ठीक है, तो दक्षिण रेलवे, कोंकण रेलवे, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे या फिर उत्तरी रेलवे। ठीक, तो क्या इसका राइट आंसर होगा? तो इसका दोस्तों है साउथ ईस्ट। ठीक है, साउथ ईस्ट। तो दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे से दोस्तों ये ट्रेन जुड़ी हुई है, वासुकी नामक ट्रेन। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? वासुकी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो वासुकी इस समय पर इंडिया की सबसे लंबी ट्रेन है। ठीक, भारत ने हाल में ही निम्न में से किस देश के संग अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में संयुक्त कार्य समूह की पहली बैठक में भाग लिया? ठीक है, तो भाई अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में संयुक्त कार्य समूह की पहली बैठक में भाग लिया वो कौन सा देश है, ये आपको बताना है। ठीक, जल्दी से बताएंगे इसका right answer. Saudi Arab, Bahrain, France या फिर जापान। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों बहरीन। ठीक है, बहरीन के संग इन्होंने 2018 में दोस्तों इसके एमओयू पर हस्ताक्षर किए थे, मतलब कि समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए थे 2018 में। ठीक है, और फिर इसके बाद अभी हाल में ही क्या हुई है, इनकी पहली बैठक हुई है। तो भारत ने हाल में ही निम्न में से किस देश के संग अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में संयुक्त कार्य समूह की पहली बैठक में भाग लिया, तो वह है बहरीन, क्योंकि इसी के संग क्या किया था, समझौता ज्ञापन में हस्ताक्षर किए थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न देख लेते हैं एक बार। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा दोस्तों। देखिए बारहवां, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम ने छात्र छात्राओं को शीघ्र कौशल प्रदान करने के लिए निम्न में से किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? राष्ट्रीय कौशल विकास निगम, ठीक है, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम, इसने छात्र छात्राओं को शीघ्र कौशल प्रदान करने के लिए निम्न में से किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? ठीक है, एनएसडीसी, ठीक, यानी कि नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, ठीक, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन ने किस कंपनी के संग साझेदारी की है? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? एचपी, ठीक है। तो एचपी के संग इन्होंने क्या किया है कि छात्र छात्राओं को कौशल विकास करना है, उनका, उनके स्किल्स का डेवलपमेंट करना है, तो उसके लिए इन्होंने एचपी के संग साझेदारी करी है, ठीक है। एचपी मतलब हेवलेट पैकर्ड, ठीक है, हेवलेट पैकर्ड कंपनी है, ठीक, इसके संग दोस्तों इन्होंने साझेदारी की है, ठीक है। तो एनएसडीसी यानी कि नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, ठीक है। इसके बाद देखिए भारत की स्वाधीनता के समय पर इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो अभी तक तो दोस्तों जितने भी देखे आपने 12 करंट अफेयर्स हो चुके हैं। अब अगला प्रश्न देखिए कौन सा आ गया है, हिस्ट्री का आ गया है, ठीक है। तो भारत की स्वाधीनता के समय पर इंग्लैंड, इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? Winston Churchill, Clement Attlee, Ramsay MacDonald या फिर हेराल्ड विल्सन? जल्दी बताएंगे, ये तो सिंपल सा प्रश्न है, तीन सेकंड का समय रहेगा। भारत जब 1947 में आजाद हुआ था तो उस समय पर इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो कौन था दोस्तों? ये क्लेमेंट एटली था, ठीक है। क्लेमेंट एटली उस समय पर क्या था दोस्तों? ये इंग्लैंड का प्रधानमंत्री था, ठीक है, क्लेमेंट एटली, ठीक है। क्लेमेंट एटली का नाम आपको कहीं और याद आता है? देखिए साइमन कमीशन में एक सदस्य के रूप में था, ठीक है। साइमन कमीशन, साइमन कमीशन कब आया था? 1927-28 में, ठीक है। तो 1927-28 में जब ये आया था तो क्लेमेंट एटली उसके सदस्य के रूप में थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? आप अगर हमारी हिस्ट्री वाली वीडियो देखते, देखते होंगे तो हिस्ट्री वाली वीडियोस में दोस्तों हमने आपको बहुत सारे प्रश्न देखना आपको उसी वीडियो से मिल जाएंगे। हालांकि हमने उतनी ज्यादा उस सीरीज को लंबा नहीं चलाया, सिर्फ आ, हमने प्राचीन काल और मध्यकाल भी आधा करवाया। अगर उसको पूरा करवाते तो बहुत सारी चीजें आती, लेकिन फिर भी आपको सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। देखिए मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था दोस्तों? वो था बृहद्रथ, ठीक है। बृहद्रथ क्या था? मौर्य वंश का अंतिम शासक था, ठीक है। इसका शासनकाल भी पूछा जा सकता है, एक सौ सतासी से एक सौ अस्सी ईस्वी पूर्व का इसका शासनकाल है, ठीक है। फिर इसका एक सेनापति था, सेनापति का नाम था पुष्यमित्र। कौन था? पुष्यमित्र। पुष्यमित्र ने इसकी हत्या कर दी थी, ठीक है। और फिर उसने शुंग वंश की स्थापना की, तो उसका नाम क्या था? पुष्यमित्र शुंग। तो फिर मौर्य वंश के बाद कौन सा आया दोस्तों? शुंग वंश आया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे?
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी, जी के गोखले, डब्ल्यू सी बनर्जी या फिर श्रीमती एनी बेसेंट। जल्दी से इसका आंसर देंगे दोस्तों, आपको पता होगा क्या इसका राइट आंसर होना चाहिए। तो क्या है इसका राइट आंसर दोस्तों? इसका राइट आंसर है डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी। कहाँ से बिलोंग करते थे दोस्तों? ये कलकत्ता से। कलकत्ता के डब्ल्यू सी बनर्जी को इनका प्रथम अध्यक्ष बनाया गया, ठीक है। इसके प्रथम महासचिव कौन थे, कभी ये पूछा जा सकता है, वो कौन थे? ए ओ ह्यूम, ठीक है, ए ओ ह्यूम ये इसके महासचिव थे। अठारह दिसंबर में किसकी स्थापना हुई थी? कांग्रेस की स्थापना हुई थी। तो इसके प्रथम अध्यक्ष बनाए गए थे व्योमेश चंद्र बनर्जी और प्रथम महासचिव थे ए ओ ह्यूम, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सर्वप्रथम विभाजन किस वर्ष हुआ? जल्दी बताइए, इसका राइट आंसर तो सभी जानते होंगे, 1907, 1909, 1917, उन्नीस तो इसका राइट आंसर क्या है? तीन सेकंड का वक्त है, तीन सेकंड का भी वक्त क्या देना, जल्दी दे दो इसका आंसर। ए वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। 1907 में ही दोस्तों क्या हुआ था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में पहला विभाजन हुआ था। यहीं पर क्या हुआ था, नरम दल और गरम दल में बट गए थे, ठीक है। ये कौन सा अधिवेशन है दोस्तों? 1907 का सूरत अधिवेशन, ठीक है, सूरत अधिवेशन है। और इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? रास बिहारी बोस, ठीक है, रास बिहारी बोस। तो यहाँ पर क्या हुआ था, कांग्रेस नरम दल और गरम दल में टूट गया था, ठीक है। चलो अगला प्रश्न देखो, सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? सिखों के अंतिम गुरु दसवें जो नंबर के गुरु हैं, सिंपल है, कौन है? गुरु गोविंद सिंह, ठीक है। सी वाला ऑप्शन करेक्ट है, इसमें ज्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। चलो अगला प्रश्न देखिए, हुमायूं नामा पुस्तक की रचना किसने की? हुमायूं नामा पुस्तक की रचना किसने की? हुमायूं नामा जल्दी बताएंगे, जल्दी जल्दी बताएंगे कौन है दोस्तों? गुलबदन बानो बेगम, ठीक है, गुलबदन बानो बेगम हुमायूं की सिस्टर है, इन्होंने ही हुमायूं नामा की रचना की थी। चले अगला प्रश्न देखिए, गौतम बुद्ध को किस स्थान पर ज्ञान की प्राप्ति हुई? जल्दी बताएंगे। <clears throat> कहां पर हुई थी दोस्तों ज्ञान की प्राप्ति? ये हुई थी गया, बोध गया में, ठीक है, बोध गया में दोस्तों क्या हुई थी? ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। लुम्बिनी में जन्म हुआ था, सारनाथ में पहला उपदेश दिया था, कुशीनगर में क्या हुई थी? मृत्यु हुई थी, ठीक है। ये सब चीजें आपको एकदम से क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। तो सारनाथ की जो घटना है उसको क्या बोलते हैं? धर्म चक्र परिवर्तन बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर गया में इनको क्या हुई थी? ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। अब देखिए अगला प्रश्न, कथा सरित सागर, जितना भी दोस्तों हमने हिस्ट्री पढ़ाई है सब यहाँ पर प्रश्न आए, एक के बाद एक आप देख सकते हैं, ठीक है। और आप देख रहे होंगे कि बेसिक प्रश्न कितने आते हैं, आप ज्यादातर टफ की ओर को जाते हैं लेकिन आपको बेसिक आते हैं तो आप बहुत ईजिली इनको कर सकते हैं। कथा सरित सागर किसके द्वारा लिखी गई है दोस्तों? किसके द्वारा लिखी गई है? ये सोमदेव के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। कथा सरित सागर रिटन बाय सोमदेव, ठीक है। दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने बाजार नीति को कठोरता से लागू किया था? कितने बार हमने ये प्रश्न आपको करवाया होगा। तो बाजार नीति को कठोरता से लागू करने वाला शासक कौन था दोस्तों? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नीति को कठोरता से लागू किया था, ठीक है। इनके टाइम पर इन्होंने बाजार के रेट को किसी भी तरह से बढ़ने नहीं दिया, ठीक है, क्योंकि सैनिकों को ये इसने वेतन भी देना था, क्योंकि सैनिकों को रखना भी था, तो अगर सैनिक है उनको कम वेतन मिलता था, अगर बाजार में रेट बहुत ज्यादा बढ़ जाता तो सैनिकों को कैसे पाला जाता। तो अलाउद्दीन खिलजी ने किसी भी तरीके से बाजार में खाने पीने के सामान या अन्य सामानों के रेट नहीं बढ़ने दिए, जिससे कि सैनिकों को कम वेतन में भी आसानी से वो गुजारा कर पाए, ठीक है, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी को बहुत बड़ी सेना रखनी पड़ती थी अपने पास, ठीक है। अगला देखिए, बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने किया था? बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने किया था? बहुत सिंपल सा प्रश्न है, किसके द्वारा किया गया था? अकबर के द्वारा किया गया था 1602 में, ठीक है, 1602 में अकबर के द्वारा किया गया था। सभी लोग पार्टिसिपेट करें दोस्तों, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, आप सभी लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। 2021 में भारत में राज्यों की संख्या कितनी है? भारत में राज्यों की संख्या कितनी है? अब तो बहुत सिंपल है आपके लिए जवाब देना। 2021 में भारतीय राज्यों की संख्या दोस्तों कितनी होगी? दोस्तों 28 हो चुकी है, ठीक है, क्योंकि अब जो जम्मू कश्मीर था तो अब राज्य नहीं रह गया, अब जम्मू कश्मीर तो क्या हो गया, दो केंद्र शासित प्रदेशों में कन्वर्ट हो गया, जम्मू कश्मीर और लद्दाख में। पहले कितने हुआ करते थे? 29 हुए करते थे, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, जम्मू कश्मीर दो केंद्र शासित प्रदेशों में टूट गया, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन से? जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ठीक है। तो ये सब चीजें ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो आप कुल मिला के कितने रह गए? 28 राज्य रह गए, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से कौन प्रायद्वीपीय भारत के पठार से संबंधित नहीं है? ठीक है, प्रायद्वीपीय भारत के पठार से कौन संबंधित नहीं है? ठीक है, तो प्रायद्वीपीय पठार में देखिए बुंदेलखंड उच्च भूमि आती है, मारवाड़ उच्च भूमि सभी आते हैं, दक्कन का पठार भी आता है, लेकिन पश्चिमी घाट नहीं आता है, ठीक है। तो पश्चिमी घाट प्रायद्वीपीय भारत के पठार से संबंधित नहीं है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न युग्मों से कौन सा सुमेलित नहीं है? आपने बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। हीराकुंड किस पर बना है? महानदी पे बना है, ऑफ कोर्स। टिहरी बांध यमुना पे बना है, बिल्कुल गलत। टिहरी बांध किसमें बना है दोस्तों? भिलंगना और भागीरथी पर बना हुआ है, तो इसका मतलब यह है कि बी वाला ऑप्शन तो करेक्ट हो गया, ठीक है। बाकी रिहंद, रिहंद पर है, सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा पर बनी हुई है, ठीक है। तो ये आपका सही हो गया। तो जितने भी लोग अभी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं बहुत बढ़िया, जितने भी लोग यहाँ पर पार्टिसिपेट हमारे संग जुड़ गए हैं बहुत अच्छी बात है, पार्टिसिपेट करते रहे दोस्तों। आपको यही करना है, डेली आपको पढ़ना है और बिल्कुल भी किसी भी तरीके से कोई भी ढिलाई नहीं बरतनी है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आ गया आपके सामने, निम्न राज्यों को उनके क्षेत्रफल के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। देखिए आरोही क्रम का मतलब क्या होता है? छोटे से बड़ा, ठीक है, तो छोटे से बड़ा करना है, ठीक। तो क्या इसका राइट आंसर हो सकता है? सबसे छोटा क्षेत्रफल से इससे बड़ा बड़ा, ठीक है, वैसे असेंडिंग ऑर्डर में। देखिए वैसे देखा जाए तो ये क्वेश्चन ही गलत है, इसको होना चाहिए था अवरोही क्रम में, ठीक है। अवरोही क्रम, अवरोही क्रम का मतलब होता है डिसेंडिंग ऑर्डर, मतलब कि बड़े से छोटा, ठीक है, यहाँ पर अब छोटे आरोही क्रम का मतलब हो गया कि बढ़ते हुए क्रम में, मतलब छोटे से बड़ा। अब इसका आंसर आयोग ने ये दिया ए वाला, तो ये छोटे से मतलब बड़े से छोटा हो गया ना। सबसे बड़ा कौन है? राजस्थान। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, देखिए सबसे बड़ा कौन है क्षेत्रफल के आधार पर? राजस्थान। फिर है एमपी, मध्य प्रदेश, ठीक है। फिर इसके बाद आता है महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र। देन इसके बाद आता है यूपी, देन इसके बाद आता है गुजरात, ठीक है। तो ये तो आपके एक दो तीन चार पांच जो हो गए टॉप के। तो देखा जाए तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, यूपी, गुजरात ऐसा आना चाहिए, ठीक। तो अगर आरोही क्रम में लिखेंगे तो ऐसे लिखेंगे, गुजरात, यूपी, एमपी और राजस्थान लास्ट में आना चाहिए, ठीक है। और वो कोई ऑप्शन बनता नहीं, तो ए वाला गलत है, तो इसमें हो सकता है कि आ, कुछ प्रत्यावेदन लग जाए, ठीक है। निम्न में से भारत और अफगानिस्तान के बीच मध्य सीमा कौन सी है? जल्दी से बताएंगे। भारत और चाइना के बीच में कौन सी है? मैकमोहन है, रेड क्लिफ। भारत और पाकिस्तान के बीच में, भारत और अफगानिस्तान के बीच में कौन सी है? डूरेंट सीमा रेखा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? आपको बताना है कि कौन से सुमेलित नहीं है, ठीक है। देखिए ये आपके नदी है और ये आपका आ, देश है, ठीक। तो देखिए ओहियो यूएसए में है, बिल्कुल है। मरे डार्लिंग ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। वी हो जापान में नहीं है दोस्तों, ये चाइना में है, ठीक है, चाइना में, ठीक है। हांगो नदी है एक, ठीक, उसकी ये आ, उसकी एक सहयोगी नदी है, ठीक है, सहायक नदी है वी हो, ठीक। तो ये कहां पर है? चाइना में है, ठीक है। नील मिस्र में, वो तो है ही, नील को तो मिस्र में, मिस्र का वरदान बोला जाता है, ठीक है। अब आपको बताना है निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो भाई जुआंग उड़ीसा में, कुकी पश्चिम बंगाल में, गरासिया राजस्थान में, लेकिन राजी गुजरात में नहीं होते हैं, ठीक है। राजी गुजरात में नहीं होती है। अगर देखा जाए तो ये राजी कौन है दोस्तों? अगर उत्तराखंड की बात करें तो ये तो उत्तराखंड में बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो राजी वाला गुजरात में गलत है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, निम्न युग्म से कौन सा एक सुमेलित नहीं है, ठीक है। अच्छा, अगर आपको मेरे किसी भी क्वेश्चन के आंसर में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। उसको मैं पिन अप कर दूंगा, ठीक, और मैं कोशिश करूंगा कि उसको मैं मॉडिफाई करूं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। लेकिन कोशिश करना कि विथ वैलिड प्रूफ, ठीक है। निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? भाई देखो, चमोली अलकनंदा बिल्कुल है, पिथौरागढ़ में नंदाकिनी है, नहीं है। पिथौरागढ़ में तो कौन सी है दोस्तों? काली, काली गोरी नदियां हैं, तो यहाँ पर तो क्या होगा, पिथौरागढ़ वाला गलत हो गया, ठीक है। ऋषिकेश में गंगा है दोस्तों, ऑफकोर्स चंद्रभागा भी है वहां पर, सतपुली नयार बिल्कुल सही है, ठीक। इसके बाद देखते हैं तो बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है, ठीक है। जितने भी लोग बी दे रहे हैं बिल्कुल सही है। इम्फाल किसकी राजधानी है दोस्तों? ऑफकोर्स मणिपुर, ठीक है, मणिपुर की राजधानी है इम्फाल, ठीक। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा एक वायु का प्रकार नहीं है? खमसिन एक वायु का प्रकार होता है, लू होता है, ब्लिजार्ड यूरोप साइड में चलती है, लेकिन रिस्क नहीं है, रिस्क कोई भी प्रकार वायु का नहीं है, ठीक है। अगला देखो प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के सदस्यों की नियुक्ति की अवधि होती है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जो आ, बात हो रही है सदस्यों की, यहाँ पर बात हो रही है, यहाँ पर जजेस की बात हो रही है, ठीक है। तो ये नियुक्ति की अवधि कितने साल के लिए होती है? वैसे टोटल मिला के दोस्तों पंद्रह जजों की नियुक्ति होती है और वो होती है नौ साल के लिए, ठीक है। तो नौ साल के लिए नियुक्ति इनकी होती है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के जो सदस्य हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखो आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, भारत के महान्यायवादी के कार्यकाल की अवधि है। भारत का जो महान्यायवादी है उसके कार्यकाल की क्या अवधि है, ठीक है। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया तीन वर्ष का कार्यकाल, पांच वर्ष का, छह वर्ष का या फिर राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। जल्दी से इसका राइट आंसर बताएंगे। जितने भी लोग हैं हमारे संग जरूर पार्टिसिपेट करें, ठीक है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है? ये है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक, ठीक है। भारत का जो महान्यायवादी होता है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक अपने पोस्ट पर बना रहता है, अपने पद पर बना रहता है। राष्ट्रपति ने अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? एक बार, दो बार, तीन बार, कभी नहीं। जल्दी से इसका राइट आंसर बताएंगे। राष्ट्रपति ने अब तक कितने बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? सी, तीन बार अभी तक घोषणा की है, ठीक है। तीन बार कब कब की है दोस्तों? एक बार की थी उन्नीस सौ बासठ में, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ, ठीक है। दूसरी की थी उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है, तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर, और इसके अलावा 25 जून उन्नीस सौ पचहत्तर में, ठीक है। जो उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ था वो तो आंतरिक अशांति के कारण हुआ था, ठीक है। वैसे आयोग ने इसका आंसर एक बार दिया, तो एक बार तो मेरे हिसाब से गलत है। अगर ये सिर्फ राष्ट्रपति, क्योंकि राष्ट्रपति ने अब तक कितनी बार की है, तो तीन बार अभी तक घोषणा हो चुकी है, तो इसमें भी पक्का प्रत्यावेदन जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो जो चीजें आपको बताई गई हैं आप उसको लिख लेना, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं अगला, देखिए भारत का निर्वाचन आयोग है, किस तरह का आयोग है दोस्तों? ये संवैधानिक आयोग है, ठीक है, क्योंकि ये संवैधानिक आयोग है, ठीक। इसके बाद देखिए कुछ ऐसे प्रश्न भी, क्योंकि ये महाधिवक्ता कार्यालय के अंतर्गत है, तो इसमें कुछ ऐसे ऑफकोर्स मतलब आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक। तो देख लीजिए, मुंटेटिस मुटेंडी पद का क्या अर्थ है, ठीक, क्योंकि लीगल हिस्ट्री वहां पर पूछी जाती है, ठीक है। चाहे अभी आर ओ आर ओ का था, अभी हाल में ही जो अब अगला पेपर आएगा ना, आर ओ आर ओ वाला पेपर आएगा, तो वहां पर भी आपसे लीगल ग्लॉसरी और लीगल हिस्ट्री पूछी जा सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप देखिएगा कि लीगल ग्लॉसरी और लीगल हिस्ट्री के पेपर क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो मुंटेटिस और मुटेंडी का अर्थ क्या होता है दोस्तों? यथावश्यक परिवर्तन सहित, ठीक है। तो यथावश्यक परिवर्तन सहित इसका अर्थ होता है, ठीक है। अब इसका क्या लॉजिक है वही तो वही जाने जो लीगल हिस्ट्री लीगल ग्लॉसरी पढ़ते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं आपको इनका आंसर बताता हूं, बाकी तो इसमें ज्यादा कुछ डिस्कस करने के लिए नहीं है, ठीक है। चलिए बहुत सिंपल सा प्रश्न आ गया, भारतीय उच्चतम न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? कौन थी दोस्तों? बी वाला ऑप्शन करेक्ट है, न्यायमूर्ति फातिमा बीबी। ठीक है, अगला देखिए, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय आईएलओ, इंटरनेशनल लेवल ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहां पर है? जल्दी से बताएंगे, सिंपल सा प्रश्न है, जिनेवा, प्राग, लंदन, हेग। क्या इसका राइट आंसर है? ए वाला करेक्ट है, जिनेवा में। ठीक है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में कहाँ, किसका मुख्यालय दोस्तों? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय है। ठीक है, कब हुआ था ये स्थापित? 1919 में। ठीक है, 1919 में। कभी कभी ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है। ठीक है, अगला देखो, ex post facto. Ex post facto का शब्दावली का अर्थ क्या है? फिर से लीगल ग्रॉसरी हो गया दोस्तों, ये हो गया भूतलक्षी प्रभाव। ठीक है, भूतलक्षी प्रभाव इसको बोला जाता है। ठीक है, एक्स पोस्ट फैक्टो। ठीक है, अगला देखो, <clears throat> अगला देखो, ओटर ड्रोट शब्दावली का क्या अर्थ है? ओटर ड्रोट शब्दावली का क्या अर्थ है? पराधिकार के विरुद्ध वस्तुता या फिर प्रसाद पर्यंत तक। इसका राइट आंसर है दोस्तों पराधिकार। ठीक है, ओटर ड्रोट का अर्थ होता है पराधिकार। ठीक है, अगला देखो, प्रो बोनो पब्लिको, ये तो पहले भी आ चुका है। प्रो बोनो पब्लिको शब्द का क्या अर्थ है? ठीक है, अब इसमें कुछ लीगल ग्रॉसरी के प्रश्न भी दिखेंगे और ये ro_aro में भी आ सकते हैं। ठीक है, इसका राइट आंसर है जनहित में। ठीक है, महाधिवक्ता कार्यालय के अंतर्गत जो 27 मार्च को एग्जाम होने वाला है वहां पर भी दोस्तों ये देखने को आपको मिलेंगे। ठीक है, इसके बाद देखिए डी फैक्टो, डी फैक्टो का क्या अर्थ है? डी फैक्टो का क्या अर्थ है? इसका अर्थ होता है सभी तथ्य एवं आंकड़े, सभी तथ्य एवं आंकड़े। ठीक है, तो ये तो कुछ लीगल ग्रॉसरी के थे। अब देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा देश सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है? जल्दी से बताएंगे सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य कौन है? फ्रांस, जर्मनी, जापान, दक्षिण कोरिया। <clears throat> तो क्या इसका राइट आंसर है दोस्तों? फ्रांस इसका राइट आंसर है, ए वाला करेक्ट है। देखिए सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य होते हैं? कुल मिला के पंद्रह सदस्य होते हैं, इसमें पांच स्थायी होते हैं, दस अस्थायी होते हैं। ठीक है, जो पांच स्थायी हैं वो दोस्तों कौन कौन है? चीन है, फ्रांस है, ठीक है, रूस है, ब्रिटेन है और अमेरिका है। ठीक है, तो ये पांच नाम आप याद रखो, चाइना, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन, यूएसए। ठीक, चाइन, चाइना, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन, अमेरिका, ये है पांच जो कि सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं, बाकी दस क्या हैं? अस्थायी सदस्य हैं। ठीक है, अगला देखो, बाल श्रम निषेध और नियम अधिनियम कब अधिनियमित किया गया, मतलब कि कब इस अधिनियम को बनाया गया। ठीक है, तो बाल श्रम अधिनियम को कब अधिनियमित किया गया दोस्तों? ये कब किया गया था? 1986 में। ठीक है, 1986 में दोस्तों इसको अधिनियमित किया गया था। हालांकि 10 अक्टूबर 2006 से दोस्तों इसको लागू किया गया।
10 अक्टूबर 2006 से इसको लागू किया गया, ठीक है। तो ये बाल श्रम से अधिनियम है, मतलब कि किसी बालक को आप एक एज से नीचे काम नहीं करा सकते, छह घंटे से ज्यादा उससे काम नहीं करवा सकते, इस टाइप के दोस्तों इसमें नियम बने हुए हैं, ठीक है। अगला देखिए, किसी दूसरे व्यक्ति की संपत्ति में अनधिकृत प्रवेश क्या कहलाता है? संपत्ति का उल्लंघन, अतिचार, सब परिवर्तन के लिए कार्रवाई, इनमें से कोई नहीं, इसको बोलते हैं दोस्तों अतिचार, ठीक है। किसी दूसरे की व्यक्ति में अगर आप अनाधिकृत रूप से, अनऑथराइज रूप से अगर आप प्रवेश कर जाते हो तो उसको अतिचार बोलते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न देखो, इनमें से भारतीय दंड संहिता 1860 का निर्माता कौन है? ठीक है, इंडियन पीनल कोड आईपीसी कहते हैं ना हम, आईपीसी के तहत ये वो ना, तो भारतीय दंड संहिता का निर्माता कौन है? तो कौन है दोस्तों इसमें निर्माता? बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों ये। तो भारतीय दंड संहिता का जो निर्माता है दोस्तों वो कौन है? लॉर्ड मैकाले, ठीक है, सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। तो भारतीय दंड संहिता के <clears throat> जो निर्माता है दोस्तों वो कौन है? लॉर्ड मैकाले। अगला देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रबंधन किसके हाथों में निहित था? ठीक, तो ये एक तरह की लीगल हिस्ट्री है, ठीक है। गवर्नर, गवर्नर जनरल, गवर्नर और twenty four director and managing director. तो आपको पता है ईस्ट इंडिया कंपनी का जो प्रबंधन था दोस्तों वो गवर्नर्स और 24 डायरेक्टर्स के उस समय पर हाथ में था, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से किस वर्ष में मद्रास एजेंसी को प्रेसिडेंसी का दर्जा दिया गया? अब ये थोड़ा सा दोस्तों ये आ, थोड़ा कंफ्यूजिंग सा प्रश्न है, किस वर्ष मद्रास एजेंसी को प्रेसिडेंसी का दर्जा दिया गया? हालाँकि सोलह में मद्रास एजेंसी बनाई गई थी, ठीक है, उसके बाद सोलह में दिया गया था इसको प्रेसिडेंसी का दर्जा, ठीक है। कई जगह पे 1686 भी दिखेगा आपको, वैसे दिया गया इसका आंसर है 1665। तो मेरे हिसाब से तो थोड़ा ये कंफ्यूजन है, अगर किसी को इसका राइट आंसर है तो मुझे बता देना, ठीक है। हालाँकि मेरे हिसाब से इसका राइट आंसर इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि सोलह इसका सही दिखता है, बाकी अब हो सकता है आयोग का जो भी होगा इसमें प्रत्यावेदन लगेगा, ठीक है। भारत का प्रथम विधि आयोग किस चार्टर के तहत पे हुआ था, ठीक है। भारत का प्रथम विधि आयोग ऑफकोर्स किस रिलेटेड है? लॉर्ड मैकाले, 1834 में इसका गठन हुआ था। तो किस चार्टर के तहत हुआ? 1833 के चार्टर के तहत पे हुआ था। सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों <clears throat> अगला प्रश्न देखिए, किस वर्ष अंग्रेजों ने सूरत में व्यापारिक फैक्ट्रियाँ स्थापित करी थी? देखिए ये प्रश्न भी थोड़ा सा एक कंफ्यूजिंग है, क्योंकि इसमें आंसर दिया गया है 1612, लेकिन इसका कई जगह पर आंसर आपको 1608 दिखाई देगा, ठीक है, या फिर 1613 दिखाई देगा, ठीक। तो देखा जाए तो एग्जैक्टली इनमें से तो कोई भी ऑप्शन मैच नहीं करता है, तो इसको भी आप देख लेना, भारत किस वर्ष अंग्रेजों ने सूरत में व्यापारिक फैक्ट्रियाँ स्थापित की थी, ठीक है। अगला देखिए, मेयर्स कोर्ट किस चार्टर के तहत स्थापित किया गया था?
मेयर्स कोर्ट किस चार्टर के तहत पर स्थापित किया गया था? ठीक है, थोड़ा सा लीगल हिस्ट्री है, लेकिन ये वैसे देखा जाए तो जनरल हिस्ट्री का भी ये हिस्सा है, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक, तो क्या होगा इसका राइट आंसर दोस्तों? इसका राइट आंसर है 1726 का दोस्तों जो एक्ट था 1726 का, उसके तहत पे दोस्तों इसको स्थापित किया गया था। ठीक है, उस समय पर हुआ क्या करता था ना, जैसे मद्रास, कोलकाता, ठीक है, बॉम्बे, ठीक, यहाँ पर दोस्तों क्या था कि मेयर कोर्ट थे, तो ये भारत की सर्वोच्च न्यायालय थी उस समय पर। तो मद्रास, कोलकाता, बॉम्बे में ना, तो इसी चार्टर के तहत पे 1726 के चार्टर के तहत पे उस समय पे मेयर्स कोर्ट हुआ करती थी, तो भारत की सर्वोच्च न्यायालय कहलाती थी मद्रास, कोलकाता और बॉम्बे में। ठीक है, तो ब्रिटिश भारत में सर्वोच्च न्यायालय थी उस समय, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, उत्तराखंड से आगे उत्तरकाशी का प्राचीन नाम क्या है? ऑफकोर्स सभी लोग जानते हैं बाणाहाट। जल्दी जल्दी बढ़ेंगे, इसमें तो खैर कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, अगला देखिए चांदपुर गढ़ी किस जनपद में है, जल्दी बताएंगे कौन सा है, चमोली में। ठीक है, अगला देखो प्रश्न, ये देखो जो हम सब करवाते हैं ये सब आ रहे हैं नहीं आ रहे, टिहरी राज्य का भारतीय संघ में विलीनीकरण कब हुआ? अब ऐसे ही प्रश्न आते हैं दोस्तों, कल भी आपको बताया था भारतीय संघ में कब हुआ था विलीनीकरण, एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, ठीक, एक अगस्त 1949 को। निम्नलिखित में से कौन कुमाऊं कमिश्नर के रूप में कार्यरत नहीं रहा है? ट्रेल रहे हैं, लेसिंगटन रहे हैं, बेटन रहे हैं, पामस्टन नहीं रहे हैं, तो डी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, ब्रिटिश शासन में उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्रों में असिंचित भूमि को क्या बोला जाता है? ठीक है, जो भूमि है असिंचित होती है, क्या बोला जाता है दोस्तों? आपको पता है भूमि को जो बांटा गया है भागों में, उपराऊ उसको बोला जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अब देखिए कल भी आपको ये प्रश्न करवाया था हमने, उत्तराखंड क्रांति दल के संस्थापक कौन थे? कौन थे दोस्तों? डॉक्टर देवीदत्त पंत, डीडी पंत। 1979 में इन्होंने मसूरी में उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना करी थी। अब अगला प्रश्न देखो, रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना हुई थी। जल्दी जल्दी आप आंसर देते हुए चले जाओ, फटाफट ये मान के चलो कि एक वो चल रहा है क्विज टाइप का, फटाफट फटाफट आपको आंसर देना है। ठीक है, 1847 में क्या हुई थी? रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना हुई थी। ठीक है, अगला देखो मसूरी गोलीकांड, ये भी आपको करवा रखा है। मसूरी गोल, गोलीकांड कब हुआ था दोस्तों? 2 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, उन्नीस सौ बासठ में चीन युद्ध से पूर्व निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति तिब्बत से व्यापार करती थी? जब तक उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन का युद्ध नहीं हुआ था तो उससे पहले कौन सी जनजाति तिब्बत से व्यापार करती थी? ऑफकोर्स भोटिया। ठीक है, अब ये प्रश्न देखो, प्रसिद्ध पत्थर युद्ध बगवाल खेला जाता है। अब ये प्रश्न भी अभी आपके हाल में करवाया था। ठीक है, तो प्रसिद्ध जो पत्थर युद्ध है बगवाल खेला जाता है किससे? देवीधुरा मेले में। ठीक है, देवीधुरा मेले में बगवाल युद्ध खेला जाता है। ठीक है, देवीधुरा कहां पर होता है? चंपावत में। ठीक है, अगला देखिए, उत्तराखंड इन्वेस्टर सम्मेलन 2018 देहरादून में कब हुआ था? ठीक है, तो ये थोड़ा सा पुराना भी प्रश्न है, 2018 देहरादून में कब हुआ था, तो ये काफी टफ सा भी क्वेश्चन है। ये हुआ था 7 से 8 अक्टूबर 2018 में। ठीक है, वैसे देखा जाए तो ये आंसर बहुत मुश्किल होता है देना, क्योंकि ये एक तो 2018 का प्रश्न है तो एकदम से याद नहीं रहता। तो चलो कुछ तो छोड़ना भी होता है वहां, सारे के सारे प्रश्न कौन कर लेगा। ठीक है, चलो अगला प्रश्न देखिए, हम्म अगला प्रश्न देखो भैया, उत्तराखंड में किस वर्ष ग्राम्य विकास एवं पलायन आयोग का गठन किया गया था? जल्दी से देखेंगे इसका आंसर। किस वर्ष किया गया था भैया, कब किया गया था? 17 सितंबर 2017 को, ठीक है। 17 सितंबर को ग्राम्य विकास एवं पलायन आयोग का गठन किया गया था, ठीक है। उस समय पर 17 सितंबर 2017 को कौन थे? त्रिवेंद्र सिंह रावत। तो त्रिवेंद्र सिंह रावत ने पौड़ी में ही इसका उद्घाटन किया था, ठीक है। एस एस नेगी को इसका शायद उपाध्यक्ष बनाया गया था। इसका अध्यक्ष तो कौन होता है हमेशा? अध्यक्ष तो कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, ठीक है। अब ये क्यों किया गया था आपको पता है भाई, यहाँ पर से उत्तराखंड में पलायन की बहुत समस्या है, ज्यादातर लोग क्या कर रहे हैं, अपनी जगह को पलायन करके बाहर चले जा रहे हैं। तो उस पलायन को रोकने के लिए ग्राम्य विकास एवं पलायन आयोग का गठन किया गया था। ये क्या करता है, अपनी रिपोर्ट देता है, ठीक। तो 17 सितंबर 2017 को इसका गठन किया गया था, ठीक, त्रिवेंद्र सिंह रावत के द्वारा। अगला देखो प्रश्न, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड की कार्यशील जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? थोड़ा ये प्रश्न भी कंट्रोवर्शियल है, हालांकि इसका 38% है, लेकिन 38.43 दिया गया आयोग के द्वारा। एग्जैक्ट देखा जाए तो 38.39% दिखता है, ठीक। तो चलो इसको भी चेक कर लेंगे, बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है आयोग के अकॉर्डिंग, ठीक है। नैनीताल की खोज किसने की थी? पीटर बैरन ने की थी 1841 में, सभी को पता होगा, ठीक है। उत्तराखंड में निम्नलिखित में से कौन सा जनपद सेब का सर्वाधिक उत्पादक? सेब सबसे ज्यादा कहाँ होता है दोस्तों? सभी लोग जानते होंगे, नहीं भी जानते तो कोई बात नहीं, बता देता हूँ। सी वाला ऑप्शन करेक्ट है, उत्तरकाशी में हरसिल क्षेत्र है सेब के लिए सुविख्यात है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, भारतीय संविधान में निम्न में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के गठन हेतु निर्देशित करता है? कौन सा अनुच्छेद दोस्तों ग्राम पंचायत के गठन से रिलेटेड है दोस्तों? कौन सा है? अनुच्छेद 40, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में आता है, ठीक है। अनुच्छेद 40 सभी लोग जानते हैं, ठीक है। अगला देखिए, राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवादों का समाधान का निर्णय कहाँ लिया जाता है? अगर आप राष्ट्रपति का चुनाव कर रहे हो तो उसके चुनाव के संबंधित सारे विवादों का निपटारा कहाँ किया जाएगा? भारत के सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, ठीक है। अगला देखो, राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? मैंने आपको पहले ही बताया था, ये बहुत बार मैं आपको चीजें बता चुका हूँ ये, ठीक है। लेकिन फिर भी आप उनको देखिए, पुरानी वीडियोस को आप देखिएगा। मैंने उत्तराखंड की शुरुआती वीडियो बहुत ही बेहतरीन बनाई है, लेकिन हुआ क्या था कि बीच में फिर कई सारे पेपर आ गए एक, तो फिर हमें पेपर के अकॉर्डिंग वीडियोस बनानी पड़ी। लेकिन एक बार स्टार्टिंग में जो वीडियोस बनी है बहुत अच्छी बनी है। तो राज्य के राज्यपाल के द्वारा, ठीक है, राज्य के राज्यपाल के द्वारा क्या होता है दोस्तों, मंत्रिमंडल की नियुक्ति की जाती है। सबसे पहले मुख्यमंत्री नियुक्ति करता है, फिर मुख्यमंत्री की सलाह पर बाकी मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है राज्य के राज्यपाल के द्वारा, क्योंकि फिर मुख्यमंत्री सजेस्ट करता है ना कि इसको चुनो इसको चुनो, राज्य का राज्यपाल, ठीक है। भारत के उपराष्ट्रपति को पद के हटाने का प्रस्ताव कहाँ प्रस्तुत किया जाएगा? बताइए, दिमाग लगाइए, सभी लोग जानते होंगे। भाई भारत के उपराष्ट्रपति किसका पदेन अध्यक्ष होता है? ये होता है राज्यसभा का। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। पदेन क्यों बोलते हैं दोस्तों? पदेन इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये इस पद पर है तो ऑब्वियसली बात है ऑटोमेटिकली क्या बन जाएगा, उसका अध्यक्ष बन जाएगा, राज्यसभा का सभापति बन जाएगा, ठीक है। इसीलिए पदेन बोलते हैं, क्योंकि आपके पास वो पद है तो आप ऑलरेडी उसके क्या बन जाते हो, अध्यक्ष बन जाते हो, ठीक है। तो आप इसको जब हटाना चाहेंगे उपराष्ट्रपति को तो उसका प्रस्ताव ऑफकोर्स कहाँ लाया जाएगा, राज्यसभा में ही लाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर संसद के किसी भी सदन में मत दे देना इसका आंसर, ठीक। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कब तक आयु में बने रहते हैं दोस्तों, कब तक बने रहते हैं, पैंसठ वर्ष की आयु तक, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश है पैंसठ वर्ष की आयु तक बने रहते हैं। अगला देखो, यदि पंचायत भंग हो जाती है तो उसके चुनाव के लिए कितने महीने का अंतर चाहिए, ठीक है, या कितने समय चाहिए। तो अगर पंचायत भंग होगी तो भाई छह माह के अंदर अंदर फटाफट से चुनाव करवा लो, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाएगा, ठीक, भारत का राष्ट्रपति तो सबको शपथ दिलाता है, और भारत के राष्ट्रपति को कौन दिलाएगा, कौन दिलाएगा, भारत का सीजीआई यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, भारत का मुख्य न्यायाधीश, वो उसको शपथ दिलवाता है, ठीक है। जल्दी हो रही होगी वीडियो, लेकिन दोस्तों बहुत लंबा पेपर है, सौ नंबर का पेपर है, और कोशिश करनी है कि इसको जल्दी खत्म कर लें, ठीक है। चलो अगला प्रश्न देखो, लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए कितने स्थान आरक्षित है, एससी, एससी के लिए कितने स्थान आरक्षित है, ठीक, जल्दी बताएँगे इसका राइट आंसर। एससी के लिए कितने स्थान आरक्षित है, भाई उत्तराखंड में तो हम कई बार बता चुके हैं आपको, लोकसभा में कितने होंगे, ठीक। तो लोकसभा में दोस्तों कितने स्थान आरक्षित हैं एससी के लिए, जल्दी बताएँगे इसका राइट आंसर है डी वाला चौरासी, ठीक है। ध्यान रखना लोकसभा में कितनी सीटें हैं, 543, वैसे देखा जाए तो कितनी होती है 545, 545 में से दो तो क्या होते हैं मनोनीत, कहां से आते हैं, एंग्लो इंडियन से, कहां से आते हैं, एंग्लो इंडियन से। तो 543 सीटें बची। अब 543 में से दोस्तों क्या होती है, चौरासी होती हैं एससी के लिए, चौरासी होती हैं एससी के लिए, 47 होती है एसटी के लिए। तो कुल मिला के सात चार ग्यारह, आठ चार बारह और एक तेरह, एक सौ इकतीस सीटें क्या होती है, रिजर्व होती हैं, ठीक है। याद कर लेंगे आंकड़ा, एससी एसटी एक सौ इकतीस, ठीक हो गया। एसटी के लिए 47, एससी के लिए 84, दो एंग्लो इंडियन को जाएँगे, कुल मिला के 545 सीटें, दो इसमें मनोनीत होंगे, 543 पे चुनाव होगा। समझ में आया। संविधान सभा का प्रथम अध्यक्ष कौन था भाई, संविधान सभा का प्रथम अध्यक्ष कौन था, ठीक है। अब यहां पर ना अस्थाई लिखा है ना स्थायी लिखा है, तो कौन होगा, ऑफकोर्स सच्चिदानंद सिन्हा होगा, ठीक है। सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा का प्रथम अध्यक्ष था, ठीक है। यही थे 9 दिसंबर, ठीक है, 9 दिसंबर उन्नीस सौ, 1946, ठीक है, 9 दिसंबर 1946, ठीक है। तो 9 दिसंबर 1946 को ये अस्थाई सदस्य रूप से इन्होंने अध्यक्षता की थी, मतलब इन्होंने अध्यक्षता की थी, अस्थाई थे। फिर उसके बाद क्या हुआ था भाई, 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुन लिया गया था अध्यक्ष। तो 11 दिसंबर 1946 से अध्यक्षता करी राजेंद्र प्रसाद ने, लेकिन 9 दिसंबर से 11 दिसंबर तक सच्चिदानंद सिन्हा अस्थाई अध्यक्ष के रूप में रहे। तो संविधान सभा का प्रथम अध्यक्ष कौन है एक्चुअली, वो है सच्चिदानंद सिन्हा। प्रथम स्थायी की बात आएगी तो वो कौन आएँगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
पंचायतों के चुनाव कराने के निर्णय निम्न में से किसके द्वारा लिया जाता है? भाई पंचायतों का चुनाव, पंचायत किसका विजय राज्य का, तो राज्य सरकार के द्वारा ही लिया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम विश्वविद्यालय में आविष्कृत किया गया? कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि विश्वविद्यालय में जिसका आविष्कार किया गया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों यूनिक्स, ठीक है, यूनिक्स, यूनिक्स किया गया था विश्वविद्यालय में, ठीक है। कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी है, 1969 में इसका आविष्कार किया गया था, ठीक है। अगला देखो, निम्न में से कौन सा एक ट्रांसलेटर है, ठीक है, translator, compiler, memory, MS Office कोई नहीं। अब आप जानते हैं ट्रांसलेटर का मतलब क्या है कि जो ट्रांसलेट कर रहा है, तो कौन करता है दोस्तों? कंपाइलर। कंपाइलर क्या करता है दोस्तों? हाई लेवल की लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, ठीक है, मशीनी या बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। उच्च स्तरीय भाषा को कंप्यूटर भाषा में बदलता है, मशीनी लैंग्वेज में बदलता है, बाइनरी भाषा में बदलता है, तो वो एक्चुअली क्या है? ट्रांसलेटर है, ट्रांसलेट कर रहा है, ठीक है। अगला देखो, निम्न में से कौन आरडीबीएमएस का उदाहरण है? बहुत इंपॉर्टेंट है आरडीबीएमएस, ठीक है। आरडीबीएमएस का मतलब होता है रेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। तो रेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के उदाहरण कौन कौन है, ठीक है। इसके उदाहरण दोस्तों कौन कौन से होते हैं, जैसे कि इसमें आता है ओरेकल आता है, ठीक है, और इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल आता है, ठीक है। तो ये सब चीजें आती है। तो देखा जाए तो कौन है इसका राइट आंसर? ओरेकल इसका राइट आंसर है, ठीक है। Java, web browser, MS Office RDMS में के अंतर्गत नहीं आते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखिए, पेरिफेरल डिवाइस का उदाहरण कौन है? पेरिफेरल डिवाइस, पेरिफेरल डिवाइस कौन से होते हैं दोस्तों? जो कि कंप्यूटर में ऑलरेडी अंदर नहीं होते, जो कि मतलब एक तरह से कंप्यूटर में लगाए जाते हैं बाहर से, उनको पेरिफेरल डिवाइस बोलते हैं। मतलब कि एक तरह से सहायक, कंप्यूटर के सहायक, ठीक। कंप्यूटर देखा जाए तो एक्चुअली क्या है, सीपीयू मान लीजिए, वही कंप्यूटर है। अब बाकी जैसे मॉनिटर है, प्रिंटर है, और इसके अलावा जो भी बाहर से आप माउस वाउस लगा रहे हैं, कीबोर्ड लगा रहे हो, सब पेरिफेरल डिवाइस हैं, ठीक। तो यहाँ पर देखा जाए तो कौन है दोस्तों? प्रिंटर, ठीक। तो यहाँ पर जैसे आईपी एड्रेस है, मैक एड्रेस है, कंप्यूटर एड्रेस है, दोस्तों ये क्या है एक तरीके, ये सब के सब क्या है, देख सकते हैं आप, ये सब के सब क्या है, सॉफ्टवेयर टाइप के हैं। तो ये पेरिफेरल डिवाइस में नहीं आएंगे, ये क्या आएंगे, ये इनबिल्ट डिवाइस है, मतलब जो इसी के अंदर होते हैं। बाकी जो प्रिंटर है आप क्या करते हैं, बाहर से लगाते हैं, तो ये पेरिफेरल डिवाइस में आ जाएगा, ठीक है। निम्न में से कौन सी मेमोरी सामान्य प्रयोगकर्ता द्वारा उपयोग नहीं की जाती? हम कौन सी मेमोरी को यूज नहीं करते हैं, ठीक है, कौन सी मेमोरी नहीं करते हैं भाई? एचडीडी करते हैं, मेन मेमोरी करते हैं, रैम करते हैं, रोम नहीं करते, ठीक है, रोम नहीं करते। परमानेंट मेमोरी का सामान्य प्रयोगकर्ता के द्वारा उपयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला, कौन सी कंप्यूटर की ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है? अब थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पर दिक्कत है। कंप्यूटर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज दोस्तों कौन कौन सी होती है? जैसे जावा होती है, पाइथन होती है, सी प्लस प्लस भी होती है। तो देखा जाए तो सी लैंग्वेज जावा दोनों यहाँ पर दिख रहे हैं। आयोग ने जावा दिया है इसका आंसर, तो आप इसको चेक कर लीजिएगा, ठीक है। सी प्लस प्लस होती है, वो भी आपकी क्या होती है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। हो सकता है कि इन्होंने सी प्लस प्लस ना लिखा हो तो सी लैंग्वेज दिया हो बस खाली, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम की कोई भूमिका नहीं है।
ऑपरेटिंग सिस्टम की क्या भूमिका है दोस्तों? आप मेमोरी का मैनेजमेंट करता है, इनपुट आउटपुट का प्रबंधन करता है, प्रोसेसिंग का प्रबंधन करता है, लेकिन वायरस वायरस से इसका कोई भी मतलब नहीं, ठीक है? वायरस से कोई भी इसकी सुरक्षा नहीं है, ठीक है? तो वायरस ऑपरेटिंग सिस्टम है, ज़रूरी थोड़ी कि आपका जैसा ऑपरेटिंग सिस्टम तो हम यूज़ करते हैं कोई भी, ठीक है, चाहे हम ऑपरेटिंग सिस्टम कोई सा भी यूज़ करें, चाहे आप माइक्रोसॉफ्ट का करें, ठीक है, या कोई भी आप करते हैं, चाहे एंड्रॉइड करते हैं, चाहे कोई कोई भी आप ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं, तो लेकिन आ, वो वायरस के लिए तो आपको क्या करना पड़ता है, एंटीवायरस डालना पड़ता है, है ना। तो यहाँ पर ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। अगला देखो डीबीएमएस, फिर से देखो वही प्रश्न आ गया, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में निम्न में से किस प्रकार में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो मैंने आपको पहले ही बताया दोस्तों किसमें यूज किया जाता है, एसक्यूएल में भी यूज किया जाता है, ठीक है। तो एमएस एक्सेल में नहीं होता, एमएस वर्ड, एमएस पावर पॉइंट में नहीं होता, इसमें किसके लिए होता है, एसक्यूएल के लिए दोस्तों इसका यूज होता है, ठीक है। अगला देखो निम्न में से कौन पेरीफेरल डिवाइस है, फिर से पेरीफेरल डिवाइस है। अब देखिए पेरीफेरल डिवाइस नहीं आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए माउस है, प्रिंटर है, स्क्रीन है, ये सब बाहर से लगते हैं, ठीक है। लेकिन जो सीपीयू है, मैंने आपको पहले बताया सीपीयू तो आपका क्या है, एक तरह से कंप्यूटर है, तो वो पेरीफेरल डिवाइस नहीं, इनबिल्ट डिवाइस में से एक है सीपीयू, ठीक है। अगला देखिए कौन सा कंप्यूटर के सीपीयू का भाग है, भाई सीपीयू का भाग दोस्तों कौन सा होगा, कंट्रोलिंग यूनिट होगा, ठीक है। Printer, secondary memory, CRT screen, ये आपके दोस्तों सीपीयू के भाग नहीं है, ठीक है। चलो भैया यहां तक तो आपको क्लियर हो रहा होगा सारी चीजें। कोशिश मेरी पूरी है कि समझा भी दूं और आपको आंसर भी बता दी जाए। चलिए चलो भैया आठ दस क्वेश्चन और रह गए हैं, जल्दी जल्दी कर लेते हैं, बारह क्वेश्चन रह गए मेरे हिसाब से, ठीक है। निम्न में से कौन बारह मतलब तेरह क्वेश्चन रह गए। मोनोसैचुरेटेड वसा अम्ल है, मोनोसैचुरेटेड वसा अम्ल कौन है, लॉरिक अम्ल, मिरिस्टिक अम्ल, पामिक अम्ल या फिर ओलिक अम्ल। जल्दी से आंसर देंगे, तीन सेकंड का वक्त रहेगा, ठीक है। डी वाला ऑप्शन करेक्ट है, ओलिक अम्ल दोस्तों क्या है, एक आपका मोनोसैचुरेटेड वसा अम्ल होता है, ठीक है। सोनार का उपयोग क्यों करते हैं, सभी लोग जानते होंगे सोनार का उपयोग क्यों करते हैं, मतलब कि सोनार का उपयोग में क्या यूज किया जाता है, ठीक है। अपश्रव्य, अपश्रव्य, ठीक है, पराश्रव्य, सामान्य ध्वनि या फिर प्रकाश। अब सोनार में आप क्या, क्या करते हैं दोस्तों, आप अल्ट्रासोनिक, ठीक है, अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज करते हैं, ठीक है, पराश्रव्य ध्वनि का यूज करते हैं, ठीक है। अल्ट्रासोनिक वेव्स भेजते हैं। सोनार का उपयोग क्या किस लिए क्यों किया जाता है दोस्तों, आपको क्या समुद्र की गहराई नापनी है उसके लिए आप यूज करते हैं। अगर आपको आ, कोई समुद्र में पनडुब्बी छुपी हुई है उसका प्रयोग करना है, तो ये होता क्या है दोस्तों, ये रिफ्लेक्शन है, ये ध्वनि के रिफ्लेक्शन पर आधारित है, ठीक है। तो सोनार से आप क्या कर सकते हैं, जितना समय लगता है आ, किसी ध्वनि को आने या जाने में, क्योंकि वहां से रिफ्लेक्ट होकर वापस आती है ना, तो आप उसके आधार पर क्या कर लेते हैं, दूरी का पता लगा लेते हैं कि कितनी डिस्टेंस पर कौन है। ऐसे ही दोस्तों आप क्या करते हैं, सोनार से, जैसे ये सोनार है, ये नीचे पानी है, तो आप यहाँ से क्या करते हैं, रे को छोड़ते हैं, तो इस ये रे जितने देर समय में लौट कर आती है उसके हिसाब से आप क्या कर देते हैं, अंदाजा लगा लेते हैं। इसकी स्पीड आपको पता होती है, टाइम आपको पता लग गया, तो स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, और इसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, आसानी से डिस्टेंस को पता लगा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि स्पीड आपको पता होगी पराश्रव्य ध्वनि की, और जितना टाइम ये लेती है आने जाने में, तो उसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, आसानी से डिस्टेंस को निकाल सकते हैं सोनार की मदद से, ठीक है। अगला देखिए, सामान्य वायुमंडल का दाब कितना होता है।
सामान्य वायुमंडल का दाब दोस्तों होता है 76 सेंटीमीटर ऑफ एचजी, ठीक है, 76 सेंटीमीटर ऑफ एचजी होता है, ठीक है। अल्का, अगला देखो, अल्कोहल पानी की अपेक्षा अधिक वाष्पशील होता है, क्यों? मतलब कि पानी की अपेक्षा जल्दी से ये क्या हो जाता है, वाष्प में कन्वर्ट हो जाता है, जल्दी से ये भाप बन जाता है। क्यों? वो इसलिए होता है क्योंकि इसका क्वथनांक क्या होता है, पानी से कम होता है। क्वथनांक का मतलब क्या होता है, वो ताप जिसमें पानी क्या होता है, भाप में बदल जाता है, ठीक है। 100 डिग्री में पानी क्या होता है, भाप में बदलने लगता है। तो लेकिन जो अल्कोहल होता है उसका क्वथनांक पानी से काफी कम होता है, तो अल्कोहल क्या होता है, पानी से पहले ही भाप में बदलने लगता है, ठीक है। अगला देखिए, रासायनिक रूप से एस्पिरिन क्या है, जल्दी से आंसर देंगे, तीन सेकंड रहेगा वक्त। तो रासायनिक रूप से जो एस्पिरिन है दोस्तों वो क्या है, एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल है, ठीक है, एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल है एस्पिरिन, ठीक है। अगला देखो, इंसुलिन किस अंतःस्रावी ग्रंथि का उत्पाद है? इंसुलिन, तो इंसुलिन किस अंतःस्रावी ग्रंथि का उत्पाद है? तो ये किससे रिलेटेड है दोस्तों, पैंक्रियास अग्नाशय से रिलेटेड है, ठीक है। तो इसका ये उस उत्पाद है, ठीक है। बॉक्साइट किस धातु का एक अयस्क है? बॉक्साइट ये भी पूछे जाते हैं, अयस्क वयस्क के पढ़ लेना अच्छे से, ठीक है। तो ये किससे है, एल्यूमिनियम से रिलेटेड है, ठीक है। हाइड्रोजन बम आधारित है, बहुत अच्छा प्रश्न है, हाइड्रोजन बम, ठीक है। हाइड्रोजन बम किस पर आधारित है दोस्तों? ये है नाभिकीय संलयन, नाभिकीय संलयन यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन पर आधारित है, ठीक है। अगर परमाणु बम होता तो वो किस पे होता, नाभिकीय विखंडन, ठीक है। न्यूक्लियर फ्यूजन और न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है। न्यूक्लियर फ्यूजन में क्या होता है, एक बड़ा नाभिक छोटे छोटे नाभिक में टूट जाता है, ठीक है, नाभिक में टूट जाता है, ठीक। जबकि नाभिकीय संलयन में क्या होता है, छोटे छोटे नाभिक मिलके क्या बनाते हैं, बड़ा नाभिक बनाते हैं, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। मार्स गैस मुख्य रूप से है, मार्स गैस, ठीक है। मार्स गैस किसकी है दोस्तों, इसका नाम होता है मीथेन, ठीक है। जो मार्स गैस है सी एच फोर मीथेन से रिलेटेड है, ठीक है। आपको पता है कि जो मार्स का कलर है यानी मंगल का कलर, वो क्या है, रेड है, वो किसके कारण है, मीथेन के कारण है, ठीक है। तो मार्स गैस इसलिए इसको बोला जाता है क्योंकि वहां पर क्या है, रेड, वो रेड है क्योंकि मीथेन है वहां पर, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सी रक्त कणिकाएं प्राय शरीर का सैनिक कहलाती है, ठीक है। आपको यानी बीमारियों से बचाती हैं, आपकी शरीर का शील्ड की तरह काम करती है। तो कौन करती है, WBC, white blood cells. White blood cells आपके शरीर में प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है, तो इसलिए इसको शरीर का सैनिक बोला जाता है, ठीक है। अगला देखो, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का उद्घाटन इनमें से किस शहर में किया गया? काशी विश्वनाथ कॉरिडोर, अब एक कॉरिडोर से होगा क्या कि काफी सारे जो श्रद्धालु हैं उनको दर्शन करने में, बाबा के दर्शन करने में दिक्कत नहीं आएगी, तो इसलिए खोला गया था इसको, उद्घाटन किया गया वाराणसी में, ठीक है। वाराणसी इसका राइट आंसर है, ठीक है, वाराणसी। अगला देखिए, उस डिजिटल प्लेटफॉर्म का नाम क्या है जिसका उपयोग भारत में कोविड टीकाकरण के लिए लाभार्थियों को ट्रैक करने के लिए किया जाएगा, ठीक है। जल्दी से इसका आंसर देंगे, 99वां क्वेश्चन है भैया, जल्दी से खत्म करेंगे इस वीडियो को आज। डिजिटल प्लेटफॉर्म का क्या नाम है जिसका उपयोग भारत में कोविड टीकाकरण के लाभार्थियों को ट्रैक करने के लिए किया जाएगा, उसका नाम है दोस्तों कोविन। कोविन ऐप है, ठीक है, कोविन ऐप है। इसका यूज किया जाएगा ट्रैकिंग करने के लिए कि भाई कितने लाभार्थियों ने अभी तक कोविड मतलब कि जो वैक्सीन है वो लगी है या नहीं लगी है कोविड टीकाकरण के जांच के लिए, ठीक है, उसको ट्रैक करने के लिए यूज किया जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, सीडीएस स्वर्गीय विपिन सिंह रावत, विपिन रावत का जन्म किस स्थान पर हुआ था? अभी मैंने आपको बताया था कहाँ हुआ था इनका जन्म दोस्तों, पौड़ी उत्तराखंड में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। कब हुआ था जन्म, कभी कभार ये भी पूछा जा सकता है, 16 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को, ठीक है, 16 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को इनका जन्म हुआ था, लेकिन 8 दिसंबर 1921 को इनकी प्लेन क्रैश में मृत्यु हो गई थी तमिलनाडु के कन्नूर जगह पे, ठीक है, पूछा जा सकता है तमिलनाडु के कन्नूर में, ठीक है, प्लेन क्रैश में इनकी आर्मी का हेलीकॉप्टर था उसकी वो क्रैश हो गया था, ठीक है, 8 दिसंबर 1921 को, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर विपिन रावत से भी दो प्रश्न आ गए क्योंकि अभी हाल में ही इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं और इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आज के प्रश्न, आज का पेपर एपीएस का पूरा का पूरा हमने कोशिश की है सॉल्व करवाने की। अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, और अगर आपको किसी प्रश्न पर आपको डाउट लगता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपके कमेंट को मैं पिन अप कर दूंगा, अगर मुझे सही लगेगा तो मैं उसको पिन अप कर दूंगा, बाकी लोगों को भी इसका फायदा मिल जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, till then take care and good bye.